सीटले त्वम जगन माता, सीटले त्वम जगत पिता, सीटले त्वम जगत धात्री, सीटला ये नमो नमः बंदे हम सीटलाम देविम, रासवस्थाम दिगंबराम, मार्यनिम कल जो केताम, सुरुपालं कितमस्तताम कल सनीवार को चतूर्थ सीटला आश्टिमी का महापरव है गुरुवार आज सत्तिमी तिथी है, आज रात्री में हमारी माताएं अपने घर में रसोई घर को साफ सुथरा करकर लिप पोट कर नेवज, गुलगुला, लफसी, आम, दही, बतासा, पेड़ा, चना, धार, इत्यादी, एवं एपन जो चावल और हल्दी से बनाया जाता है, एपन इन सभी पुजा सामग्रियों को बनावेंगी, और अपने घर में भगवती की पुजा सर्व प्रथम करेंगी तत्पश्याद ऐसा परंपरा है, की सब्तमात्रिका सिद्धपीट स्रीवडी सिद्ला मतावाई धाम में जाकर वहाँ भगवती की पुजा अर्चना करने के बाद बतिया यानि धर्ती की पुजा करके फिर अपने घर में अपने घर के देवली की पूजा करके तब उसके बाद अपने घर में जाती हैं और अपने पूरे परिवार के साथ बनाया हुआ भोग प्रशाद जो की बासी बसियोरा इसका नाम बसियोरा है खाती हैं और इसमें ये विधान है कि इसमें गरम पदार्थ नहीं खाना चाहिए ऐसी कथा आती है कि एक गाउं में एक परिवार रहता था और उस दिन सीतला अश्टिमी थी तो उसके माईके से बुलावा आ गया और वो अवरत जो है वो उठी और जल्दी जल्दी चावल बनाई और भाट बनाकर पराट में डाला खाली में और उसमें दही मिलाया और तुरंद भोग लगा के खाके चली गई रास्ते में एक बुली उसे मिली जो करा रही थी उसके पूरे सरीर में छाले पड़े हुए थे फफोले पड़े हुए थे और कुछ ठंडा मांग रही थी कि कोई मुझे सीतलता दे दे वो रुकी और पूछी कि ये क्या हाल आपका कैसे हो गया माँ उसने कहा कि तुमी ने है जल्दी जल्दी बना कर हमको भोग लगा दी जिससे कि उस गरम से हमारे सरीर में ये फबूले फड़े बढ़ तब वो गड़ा छमाया चना की और चमाया चना करने के बाद माताराणी ने उसको वबाए बताया कि हमको दही पूरे सरीर में लगाओ और दही लगागर ठंधा जल और नीप के जल से हम कोशनान कराओ तब जाके शान्ती होगी और शान्ती हुई इस प्रकार से इसमें ये विधान बताया गया है कि गरम पदार्थ नहीं खाना चाहिए अगर साल में हम चार बस युणा पूजा हर घरों में होता है तो अगर साल में एक चार दिन अगर हम ठंधा भोजन करें गरम पदार्थ नखाएं गरम नखाएं तो ये हमारे स्वास्त के लिए हमारे सरीर के लिए बहुत ही लावदायक है और ये महापूजा जो चार शैइत बैसाग जेठ और असाड ये चार पूजा सदियों से परंपरा से प्राचीन समय से चला आ रहा है ऐसा कथा आता है कि सर्वप्रथम भगवती पारवती ने गनेज जी के लिए ये पूजा प्रारंब किया था और उन्होंने इस पूजन के बाद जब गनेज जी स्वस्त हो गए प्रसन्न हो गए ये पूजा वास्तव में महामारी विस्फोत का दिदारून रोग जैसा क्सी प्लाष्टक में आया गलगंड गरहार होगा ये चान्ये दारूना निराम तोधन ध्यान मात्रेन सीतले आंति संचयम भगवान शिव करते हैं कि गलगंड ग्रहार होगा ये गलगंड और ग्रह और रोग न मंत्रम न उसदम तत्र इसका न कोई मंत्र है न कोई और शदी है कहें इसका मंत्र और शदी क्या है कहें भगवती शीतला का ध्यान, स्मरन, पूजन इससे ही ये समस्त प्रकार के महामारी दूर हो जाते हैं और ये महामारी के समन के लिए ही चार अश्टिमी की पूजा की जाती है अपने बच्चों अपने परिवार के निरोगित रहने के लिए हमारी मताएं सदियों से परंपरा के अनुसार ये पूजन करती है अकल ये वसियुदा पूजा है हम समस्त कासी वासियों से बिनम्र निवेदन करते हैं क्यों अपने घर में ही पूजा करें क्योंकि इस बखत महामारी का प्रकोप है और इसके चलते मातारानी का मंदिर बंद है आप लोग अपने घरों में रहकर ही भगवती का पूजन अर्चन करें जब मंदिर खुलेगा तब आप लोग मा का दर्शन करेंगी अन्यता अपने घरों से कल पूजा के लिए मंदिर की योर न जाएं अपने घर में ही रहकर पूजन करें इसी में हम सब की भलाई है यही मातारानी की इच्छा है ताग वहिया है वह है जो राम रचिराखा का करी तरक बढ़ावे साखा तरक बढ़ाने से कोई फाइदा नहीं है जो होगा जो रचित है जो विधातां ने विधान बना दिया वही होगा हमारा आपका यहां कुछ नहीं चलेगा यह विधी का विधान है एक समय ऐसा भी यह है कि हम अपने इष्ट देव के नहीं जा सकते हम अपने इष्ट के पास नहीं जा सकते हमारे सभी देवी देउता अपने को बंद कर लिया है कि ये एक संदेश है क्यों ऐसा किया इस पर विचार होना चाहिए ये विचार नहीं भी सह है कि जिस कासी पूरी के रक्षक काल भैरो हो बजयंग बली हो उस कासी पूरी में ये महामारी इस प्रकार से तांडो मचाई हुई है तो इसका कारण क्या है और सभी चीजे बंद है हवन, अनुष्ठान, पूजन, जागरण सब कुछ बंद है इसका मतलब है कि देवी देवताव ही हमसे रुष्ठ हो गए है और इनको मनाने की जरूरत है इनका अनुनय बिनय करने की जरूरत है तब ही इस महा संकट से हम लोग उबर पाएंगे उनन, सीतला अश्टिमी की हम समस्त कासी वासी एवं देश वासीयों को मंगल सुभ कामना देते हैं और भगवती से यही प्रार्थना करते हैं कि हम सब की वो रक्षा करें इस महा मारी से वचाऊएं और जल्द से जल्द इस महा मारी को दूर भगाऊएं उनन, आप से करवत्र प्रार्थना है कि आप कल सनीवार श्री सीतला अश्टिमी के दिन अपने घर में ही रह कर पुजन करें घर के बाहर मंदिर में जाने का कष्ट न करें इसी में हम सब की भलाई है जै माता की जै भवानी